ओके then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA, स्वागत करता हूं आपका इस सेशन में। और आज बारी है CA INTER वालों की। तो बॉस, मई 23 का एग्जाम कुछ दिन दूर है, सो we should know कि कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है जिससे अपने को मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करना है, sequence क्या होगा उन चैप्टर्स का, उन चैप्टर्स का वेट क्या होगा, एंड उन चैप्टर्स के लिए proper ABC analysis. सो ये सारी चीज आप लोग के सामने अब मैं प्रेजेंट करने वाला हूं। बट उसके पहले प्लीज गाइस सब्सक्राइब कर लो यूट्यूब चैनल को, because CA intermediate के लिए, अ, हमारा एग्जाम के टाइम पे एक मैराथन होता है। Plus as per the students comments, आप लोग भी अभी कमेंट कर सकते हैं अगर आपको चाहिए तो, उनको मैं शायद थ्योरी का, अ, CA इंटरमीडिएट में जो हर चैप्टर है उसका थ्योरी 20 मार्क्स के लिए आता है टोटल थ्योरी, तो उसका एक शायद रिवीजन सेशन बहुत जल्द होने वाला है। और कुछ आप लोग की स्पेशल मांगे हैं तो वो भी हम पूरी करने की कोशिश करेंगे। सो उसके लिए yes definitely subscribe and click the bell icon so that upon connected रहे। और वैसे भी आप तो इंटरमीडिएट वाले हो यार, फाइनल में आओगे, एस एफ एम पढ़ोगे, कॉस्टिंग पढ़ोगे, तो आप लोग के लिए तो लंबा सफर है हमारे साथ। So definitely we should get connected, right. चलो ऑन that note, अब, अ, आप लोग के साथ मैं शेयर करने वाला हूं वो पीडीएफ जो आप लोग को एग्जाम तक यूज करना है, फॉलो करना है। एंड ये रहा आप लोग का वो पीडीएफ। सो सर ये पीडीएफ कहां से मिलेगा? तो हमारा जो टेलीग्राम चैनल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को मैं टेलीग्राम चैनल शेयर कर रहा हूं, प्लीज वो टेलीग्राम चैनल से आप लोग डाउनलोड कर लो एंड डेफिनेटली बहुत हेल्पफुल होगा आप लोग के लिए ये, ठीक है। सो इस पीडीएफ में हमने expected chapter wise weightage, revision lectures का आप लोग का क्या सिनेरियो है, सुपर 60 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिस्ट का जो मेरे पास लिस्ट है वो, and at the same time last day revision के लिए क्या स्ट्रेटेजी रखना है, ये सारी चीजें अब मैं आप लोग के साथ आने वाले कुछ टाइम में डिस्कस करने वाला हूं। सो CA INTER costing एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पे you know you can secure the maximum marks and students ने ये कर दिखाया है। So 90s is definitely what you should think of and 100 obviously, uh, मतलब लाखों में एक को आता है, बट आ जाए तो well and good. So in short कहने का मतलब क्या है कि बहुत सब्जेक्ट बहुत स्कोरिंग है कॉस्टिंग, और इस पार या उस पार वाला सब्जेक्ट है। मैंने देखा है कि या तो इस सब्जेक्ट में स्टूडेंट को सेवेंटीज एटीज में आते हैं या वो इस सब्जेक्ट को क्लियर ही नहीं कर पाता है। ऑब्वियसली अगर एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी और प्रॉपर प्लानिंग के साथ चलेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इस सब्जेक्ट में मैक्सिमम मार्क्स सिक्योर करने के लिए, राइट। अब सबसे पहले आप लोग के साथ मैं शेयर कर रहा हूं यहां पे, एंड ये है लिस्ट के एग्जाम में कौन से कौन से टॉपिक में कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे गए हैं।
राइट। सो इससे आपको पता चल सकता है, आपको एक ट्रेंड एनालिसिस चाहिए तो उसके लिए नवंबर 22 तक सारा CA इंटरमीडिएट का जो न्यू कोर्स आया था मई 18, तब से लेकर अब तक सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है, राइट। अच्छा, अब प्लीज ये 4 से 5 पॉइंट जो यहाँ पे मैंने लिखे हैं, प्लीज उनको रिलीजियसली फॉलो करना before writing any, uh, costing exam. क्या सबसे पहले अगर आप लोग कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो उसका एक समरी बना लो, because कई बार क्वेश्चन इतना लंबा होता है या अपने को कई बार क्लिक नहीं हो पाता है, तो उसके लिए अगर आप क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते समरी बना रहे हो that will really be helpful to you. Step by step answer करो, क्योंकि एग्जामिनर आपको स्टेप बाय स्टेप मार्क्स देगा। एग्जामिनर के पास जो सजेस्टेड आता है उसमें उसको स्टेप बाय स्टेप के हिसाब से मार्क्स का एलोकेशन दिया होता है, तो definitely you should answer it step by step. Sir हमारे को कोई आंसर में 3 स्टेप आते हैं, बाकी का कुछ नहीं आता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसा मैंने बोला स्टेप बाय स्टेप मार्क मिलने वाला है तो आंसर भी अपन वैसा ही लिखे तो अच्छा रहेगा, राइट। ओके, रिक्वायरमेंट प्लीज इसको ध्यान से पढ़ लिया करो भाई, क्योंकि कई बार अपने को क्वेश्चन पे रिक्वायरमेंट समझ नहीं आती है, एंड अगर रिक्वायरमेंट और आपका सोल्यूशन मैच नहीं हुआ then obviously आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो प्लीज जब आप क्वेश्चन को रीड कर रहे हो टाइम दो उसको, और उसमें जो रिक्वायरमेंट वाला पार्ट है अब्सॉर्ब it, और फिर आपका सोल्यूशन स्टार्ट होना चाहिए। डेफिनेटली बोलने की बात नहीं है कि राइटिंग हैबिट चाहिए, ये सब्जेक्ट ऐसा है कि लोगों का पेपर भी छूट जाता है। क्यों? क्योंकि आपका राइटिंग प्रैक्टिस नहीं होता है। आ, अरिन रांका करके है, उसका मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप लोगों को टाइम मिले तो देखना। उसकी एक बहुत बड़ी खूबी थी, and that was writing practice, continuous writing practice, which is very very helpful. अब सर टाइम कम है तो आप क्या कर सकते हो, हर चैप्टर में से मेजरली दो दो तीन तीन क्वेश्चन जो आपको लग रहे हैं इंपॉर्टेंट है, बस उतना भी कर लिया तो भी सफिशिएंट है। बट प्लीज डेफिनेटली उतना करके ही जाना एग्जाम के पहले। मैजिक पॉइंट वाइज के लिए आप लोग Magic Book रेफर कर सकते हो, और उसी का मैंने पूरा यूट्यूब पे, अ, एक प्लेलिस्ट भी बनाया है। सो प्लीज अगर आप लोग ये यूज कर सको तो it will be very very helpful to you guys. ये देखो मैं आपको दिखाता हूं। सो ये है मेरा वो यूट्यूब का प्लेलिस्ट। सो ये देखो कॉस्ट शीट, इसके अंदर टोटल 9 वीडियोस है। सो ऑल चैप्टर्स जिसका प्रैक्टिकल है वो यहाँ पे हो गया है। ये यहाँ पे आप लोग को कुछ वीडियोस दिखेंगे, यहाँ पे मार्जिनल है, ओवरहेड्स है, मटीरियल, सो, सो आप लोगों को इन शॉर्ट यहां से आप लोगों को सब चीज मिल जाएगी। इसका भी लिंक मैं मेरे Telegram चैनल पे आप लोग के साथ शेयर कर दूंगा। So I am sure it will be useful to you, ठीक है। सो प्लीज उसको भी आप प्रॉपरली फॉलो करना। हर एक कॉन्सेप्ट, हर एक चैप्टर आप लोगों का with in 1 to 2 hours हो जाएगा, और इतनी अच्छी तरह से होगा ना कि इसके बाद आप लोग को और कुछ करने की जरूरत नहीं है। इतना एग्जॉस्टिवली मैंने वो चीज करवाई है। सो प्लीज प्लीज उसको फॉलो करना, मजा आएगा आप लोग को। एंड प्लीज एक टेस्ट तो दे देना यार। सीधा आप मेन एग्जाम में जाके यार सचिन तेंदुलकर को भी बोलोगे कि जा सीधा मेन वर्ल्ड कप खेल के आ और नेट प्रैक्टिस मत कर, तो कर चलेगा क्या उसको? The answer is no. तो प्लीज नेट प्रैक्टिस करना जरूरी है एंड वही है आप लोग का एग्जामिनेशन। चलो अब मैंने चार फेज में डिवाइड किया है और फिर मैं तो बोलता हूं इधर एग्जेम्पशन नहीं, अपने को लिखना है 90 प्लस। ठीक है, फेज वन आप कवर करेंगे, आप लोग का अराउंड 35 मार्क्स हो जाएगा। फेज टू आप कवर करेंगे, 35 मार्क्स और हो जाएगा। फेज थ्री करेंगे, approximately more, uh, I will say 20 marks cover हो जाएगा। एंड और आप आगे का करेंगे तो 20 मार्क्स कवर हो जाएगा, मतलब इंक्लूडिंग ऑप्शन आप लोग का काफी अच्छा वेटेज हो जाएगा। और आप लोग अगर यहाँ पे देखोगे तो मैंने फेज वन में डाला है मटेरियल कॉस्ट शीट और marginal costing, very very important chapters, हर अटेम्प्ट में आता ही है। प्लस इसको फेज वन में इसलिए डाला है because एटलीस्ट मैं आपको बोल सकता हूं कि मार्जिनल और मटेरियल में से तो क्वेश्चन नंबर वन ही वो लोग पूछते हैं, मेकिंग it very important. फिर फेज टू है, उसमें लेबर, ओवरहेड्स, प्रोसेस और स्टैंडर्ड है। Then phase three में बाकी के छोटे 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 चैप्टर्स लिए हैं। इसमें यूजुअली लोगों की आदत होती है कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम को आप ऑप्शन में छोड़ देते हो, प्लीज ऐसा मत करना। मेरा अराउंड टू आवर्स का कॉस्ट अकाउंटिंग सिस्टम का प्रैक्टिकल सीरीज का वीडियो है इंटर का, क्या वीडियो बनाया है, प्लीज उसको आप अगर करोगे ना then in that case बहुत मजा आएगा आपको and it will really be very very useful to you. तो प्लीज आप उसको फॉलो करो, मजा आएगा, ताकि कोई भी चैप्टर ऑप्शन में ना छूटे। That is the whole intention. अब जैसे बजटरी बजटरी है हो जाएगा। सर्विस कॉस्टिंग इंपॉर्टेंट है और एग्जाम्स में आता भी है, बट मैंने उसको फेज थ्री में इसलिए लगाया क्योंकि <coughs> अगर आप लॉजिक से करोगे तो सर्विस कॉस्टिंग आपसे खुद से भी हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फेज फोर में ये introduction to cost management accounting, इसका भी मैंने पूरा थ्योरी का लेक्चर बनाया, वो आप लोग देख सकते हो। And unit costing, job costing, so easy वाली चीजें आराम से मैनेज हो सकती है। एंड यहाँ पे ये आपको sequence फॉलो करना है क्योंकि कई बार स्टूडेंट को ये भी कंफ्यूजन होता है, सर सोलह चैप्टर है, सर कौन सा करूं पहले। सो लो, ये आपको sequence फॉलो करना है। इसमें देखो फेज वन पहले मैंने ले लिया, तो cost sheet, material, marginal costing, एक बार ये हो गया तो आपको ही अंदर से कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि यार चल थर्टी फाइव मार्क्स तो कवर हो गया, मतलब अब इस सब्जेक्ट में कोई मुझे पास होने से तो रोक ही नहीं सकता है, पास तो हो ही गए। और फिर बाद में उसको अपन लोग बिल्डअप करते जाएंगे। सो सिस्टमेटिकली मैंने इस, इस पूरे sequence को रखा है, तो आप इसको फॉलो कर सकते हो, ठीक है। अ, सर कितना टाइम देना है, जैसे कॉस्ट शीट को कितना टाइम देना है and all of that. So मैं यूजुअली प्रेफर करूंगा हाफ डे पर चैप्टर। अब जैसे ये लास्ट के दो तीन जो चैप्टर है वो तो बहुत छोटे हैं तो उनको तो हाफ डे नहीं लगेगा, उनको तो दो दो एक एक दो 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 तीन घंटे में हो जाएंगे। बट उसके जगह पे से मार्जिनल है या स्टैंडर्ड है उसको ज्यादा टाइम लग जाएगा, तो उस पे आप कॉम्पेंसेट कर सकते हो। अच्छा, और एक चैप्टर सर स्टैंडर्ड कॉस्टिंग करना है क्या? सर ये एक चैप्टर तो ऑप्शन में छोड़ने दो, प्लीज मत करो। It is easy, it is manageable, but आपको पता कैसे चलेगा एग्जाम में कि ये इजी या मैनेजेबल क्वेश्चन है, आपने किया ही नहीं होगा तो।
अगेन सर अब लास्ट मोमेंट पे क्या करें, प्रैक्टिकल सीरीज में मैंने समझाया भी है हर एक फॉर्मूला को एंड कैसे सॉल्व करना है वो भी बताया है, तो प्लीज उसको आप फॉलो करो, will be very beneficial to you. चलो फिर अब ये जो मुझे लग रहे हैं इंपॉर्टेंट, ये बार एग्जाम में आ सकते हैं, जैसे difference between cost control reduction chapter 1 theory में से, या रिस्पॉन्सिबिलिटी के टाइप्स क्या है, मटेरियल कॉस्टिंग में रीऑर्डर लेवल से कुछ आ सकता है, एफएसएन एनालिसिस का थियोरी क्वेश्चन आ सकता है, एम्प्लॉय कॉस्ट जिसको अपन लेबर कॉस्टिंग भी बोलते हैं उसमें से एम्प्लॉय टर्नओवर रेशियो वाले क्वेश्चंस है, total earning as per Halsey Rowan, absorption costing, what an important chapter, इसको भी मैंने बहुत सिस्टमैटिकली और डिटेल में कराया है। इस चैप्टर में भी स्टूडेंट्स को तकलीफ होती है, प्लीज फॉलो that. 2 आवर्स का वीडियो है, बट वो 2 आवर्स में आप लोग के सारे फंडास क्लियर हो जाएंगे और आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि यस ओवरहेड्स तो यार इजी है, समझ रहे हो। अब जब टोटलिटी में देखते हो तो आपको डिफिकल्ट लगता है, बट जब आप ये वीडियो देखोगे तो 2 घंटे में पूरा, और प्लस आप तो 1.5 की स्पीड पे देखोगे तो अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए। तो 3 वीडियोस मैं पर्सनली बोलूंगा आपको देखने के लिए, cost accounting system, standard costing, overheads, and आप जरूर कमेंट करके बताना आप लोग को कैसा लगा वो देखने का एक्सपीरियंस। वो वीडियोस पे आप कमेंट करना, मुझे पर्सनली करना, will be more than happy to <coughs> receive your comments. और कुछ आप लोगों को लग रहा है इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली उसके लिए भी आप कमेंट डाल सकते हैं यहाँ पे, I will try to complete that as well. फिर बाद में है एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग, इसमें इजी चैप्टर है, आराम से हो जाएगा। कॉस्ट शीट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें रिवर्स वर्किंग वाला एक क्वेश्चन आ सकता है। कॉस्ट अकाउंटिंग मत छोड़ना, अब इसकी जो जर्नल एंट्रीज है वो अपने को समझ में आ जाएगी। रिकंसिलिएशन के टिपिकल क्वेश्चन आते हैं, वो आप लोग फॉलो कर सकते हो। फिर <coughs> कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग यूजुअली पब्लिक का इतना ध्यान नहीं देता, बट कर लेना एस्केलेशन क्लॉज वाला, अ, इसमें आ सकता है। प्रोसेस में equivalent production using weighted average VAM method, joint product by product में NRV, sales value at split off, service costing है। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग जैसे मैंने बोला कि सारे वेरिएंसेस का मैंने फॉर्मूला डिराइव किया है रिवीजन वीडियो में और सम्स भी किया है साथ में, तो वो कर लेना अच्छा रहेगा। मार्जिनल फेवरेट 5 मार्क का स्टार्टिंग का जो क्वेश्चन है वो यूजुअली मार्जिनल या फिर मटेरियल में से आता है, तो प्लीज ये दो चैप्टर को ढंग से करेंगे बिकॉज क्वेश्चन 1 कंपलसरी है। एंड फिर बाद में आता है आपका budgetary, budget and budget, easy chapter है, टाइम मिला तो फटाफट उसको अपन निपटा सकते हैं। तो इस हिसाब से अगर अपन ने कर लिया then I think we will be good to go. और इसी के साथ आप लोगों के साथ मैं शेयर करने वाला हूं सुपर 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। लास्ट टाइम भी मैंने किया था, ऑलमोस्ट सेम ही है सब, बट प्लीज अगर आप लोगों के पास टाइम कम है और आप लोगों को लग रहा है कि सर लिमिटेड क्वेश्चंस ही करके जाएंगे या कितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस आप जो बोल रहे थे वो लिमिटेड क्वेश्चंस कौन से प्रैक्टिस करने हैं, ये रहा सर। कहां से डाउनलोड करें? टेलीग्राम चैनल। कहां पे टेलीग्राम चैनल? डिस्क्रिप्शन पे click, go and enjoy the session. Alright guys, चलो सो आई थिंक काफी हेल्पफुल रहेगा आप लोग के लिए। देखो ये सुपर 50 में हर चैप्टर के जितने भी वैरायटी है वो सारा वैरायटी मैंने यहाँ पे कवर कर लिया है। सो, हर वैरायटी भी आप लोग का इस बहाने कवर हो जाएगा and at the same time confidence आ जाएगा इस सब्जेक्ट में दैट यस अब तो वो 80 90 पार जो सर ने बोला है वो हम लाकर ही दिखाएंगे। लाओगे ना? कमेंट पे लिख के बताओगे? बताओ क्या yes sir I will score सी 80 प्लस लिख लिया ना, आधा काम तो उधर ही अपना पॉजिटिविटी के साथ चालू हो जाएगा। सो प्लीज कमेंट करना कि यस आप लोग कितना एक्सपेक्ट कर रहे हो अपने एग्जाम के लिए, and definitely you will get. तो जैसे मटेरियल था, फिर यहाँ पे लेबर है, so all of this will be done in a systematic manner. Okay guys, चलो, सो ये था आपका सुपर 50। एंड, uh, फिर जैसा मैंने बोला Magic Book REVISION है, मैराथन लेक्चर्स है, वहां से आप लोगों को कुछ इनपुट लेना है ले सकते हो, विल बी वेरी हेल्पफुल। अगर आपको टेस्ट देने की इच्छा है तो एटलीस्ट एक से फुल सिलेबस का टेस्ट आपको दे देना चाहिए, काफी अच्छा रहेगा आपके लिए टू सिक्योर मैक्सिमम मार्क्स। बाकी आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ भी ये पीडीएफ और, अ, वीडियो शेयर कर सकते हो, उनको भी सहायता मिल जाएगी। Time for me to से hasta la vista। और कुछ आपको मेरी तरफ से चाहिए जरूर बताइएगा। डू डेफिनेटली अच्छा लगा है वीडियो, पीडीएफ्स अच्छे लगे आपको, ये कॉन्सेप्ट अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करना। एंड मिलते हैं आप लोगों को बहुत जल्द with some more things related to intermediate costing. Take care, see you, hasta la vista, keep smiling, thank you so much.